आज की वुलियों में हम बात करें कुछ ऐसे लोगों के बारे में जो बिल्कुल फ्रीफायर के चैरेक्टर की तरह दिखते हैं और उन्हें देखकर इन कैरेक्टर को दिजान किया गया है नमबर वन जोटा जोटा फ्रीफायर का एक नया कैरेक्टर है जो की मार्च 2020 में ही फ्रीफायर में आड़ किया गया था जोटा को एक उनिक अबिलिटी के साथ इस गेम में आड़ किया गया है जोटा को भी एक रियन लाइफ एक्टर से ही इंस्पायर होकर बनाया गया है जोटा को इंडोनेशन एक्टर जो तसलिम से इंस्पार होकर बनाया गया है जो बिल्कुल सेम जो तसलिम की तरह लगता है इस करेक्टर को एड़ करने के बाद फ्रीफायर ने लाकों इंडोनेशन का दिल जित लिया है नमबर टू कश्मिर कश्मिर फ्रिफायर का एक नया करेक्टर है जिसे कुछ दिन पहले फ्रिफायर में एड़ किया गया था और इस गेम में आते ही ये करेक्टर बहुत से लोगों का चाहिता बन गया है इस character के ability दूसरे character से मुकाबले में ज़्यादा है इस character को भी real life से लिया गया है कश्मिर भी एक बहुती famous DJ और musician है कश्मिर California में पैदा हुए कश्मिर इनका real name नहीं है बलकि इनका stage नाम है उनका असरी नाम है निले शॉलो वर्लडर No.3 Maxim Maxim Free Fire का एक बहुती famous character है जिसे बहुत से players लेके खिलना पसंद करते है दोस्तों कर आप Marvel के fan तो आपने Maxim को देखकर फॉरण पैचान गया हुए कि या और कोई नहीं बलकि पिटर Maximum है जिनने लोग Quick Silver के नाम से जानते हैं और यह X-Men film series में भी नज़र आये थे इस Super Hero से ही Inspire होके Maxim को बनाया गया है जो कि दिखने में पुरा प्रीटर की तरह दिखता है नमबर 4, Kapila Kapila को आपने Free Fire के character list में ज़रूर देखा हुआ और बहुत से female players Kapila को लेकर खिलना पसंद करते हैं लेकिन यह बात बहुती कमलुक जानते हैं कि Kapila को Pink Killer नाम के एक Song से Inspire होकर बनाया गया है जिसमें नोय और जेम नाम की दो Girls का रुप बिल्कुल Same Kapila के तरह लगता है और नो ने ही Kapila को अपनी वाइस भी दी है नमबर 5, Ulfra हम में से बहुत से लोगों का यह फेवरेट करेक्टर होंगा क्योंकि इसका जो लोग है दूसरे कैरक्टर से बहुत ही यूनिक लगता है लेकिन शायद आपको यह बात जानकर हैने होंगी कि Ulfra को जिस इंसान से Inspire होकर बनाया गया है उसकी यह जबी 11 साल की है Ulfra को लिउ नाम के एक स्वीडिश स्ट्रीमर पर Inspire होकर बनाया गया है और इतनी कम एज में उन्होंने इतनी सक्सेस हासिल कर लिए कि वो Free Fire जैसे गेम तक पहुँच गये है नमबर 6, Kla Klaa Free Fire का एक मार्शिल आर्ट करेक्टर जिसे 2018 में Free Fire में आट किया गया था Klaa को भी Real Life से Inspire होकर बनाया गया है इससे एक मार्शिल आर्टिस्ट और एक्टर टूनी जा से Inspire होकर बनाया गया है टूनी जा ओ एन जी बैक फिलिन के वज़ा से काफी फेमस हुए थे और यह इनकी कंट्री की बहुत ही फेमस एक्टर है और इनोनी यह मूवी में जो लुक यूस किया था उसी लुक को गिरिना Free Fire ने कलाग करेक्टर को दिया है नमबर सेवन डीजे आलोग डीजे आलोग Free Fire के सबसे फेमस करेक्टर में से एक है और जातातर Free Fire लौवर्स अलोग को ही लेकर खेलना पसंद करते है क्योंकि यह कारेक्टर दिखने में तो अच्छा है साथी में इसके अबिलिटी भी कमाल की है डीजे आलोग Free Fire के ऐसे पहले कारेक्टर है जिनका नाम रखे बिना ही इनने गेम में आयर कर दिया था दोस्तों बहुत से योगों को यह लगता हुगा कि यह डीजे आलोग इंडियन है पर नहीं यह ब्राजिल के एक फेमस डीजे है अलोग जब छोटे थे तब इनके मन में डीजे बनने की इच्छा जाग उटी थी और आज वो एक बहुती फेमस डीजे और सक्सेसिवल इंसान है नमबर एट राफेल राफेल Free Fire का एक पावरफुल केरेक्टर है जो की दिखने में बहुत ही गुस्सेवार लगता है और इसके अबिलिटी भी कमाल की है जब आप फाइरिंग करते हो तो तब इसकी लोकेशन मैप पर कुछ सेकेंड के लिए शो नहीं करती जो की कमाल की अबिलिटी है अब ज़र इस एक्टर को दीखी है यह तीमोटी एलिफंट है जिने आपने हिटमें मूवी में देखा हूंगा और हिटमें की इस करेक्टर को देखकर राफिल को बनाया गया है फ्रीफार अपने गेम में नए नए करेक्टर को आड़ करते रहता है दोस्तो जए ओ कोई ने इबल की इंडिया के फेमस एक्टर रितिक रोशन है फ्रीफार ने रितिक रोशन से कोलबरेशन करके इस करेक्टर को फ्रीफार में एड़ किया था जो की फ्रीफार का पहला इंडियन एक्टर है नमबर टेन पर है मेगिल मेगल फिरिफायर का एक बहुत ही पुराना चारी जिससे सप्तेबर यूँर अठा में फिरिफायर में आड़ किया गया था जब ये काराक्टर फिरिफायर में नया नया अड़ हो था सब लोग इसे समझ रहे थी कि इसे एक ब्राजिलिन एक्टर वेंग्डान मोरा को देखकर बनाया गया है हाला कि यह ओफिशल अनॉस्मेंट नहीं किया गया था कि इस करेक्टर को इन एक्टर्स को देखकर बनाया गया है लेकिन 2019 के बाद इस करेक्टर का लुक चेंज कर दिया गया